बिस्मिल्ला वाह्माल वाहेम अस्लाम लेकुम दियर स्टूडेंट्स उर्दू की वर्क बुक ओपन करें पेज नमबर 37 सबसे पहले यहां पर तरीक मेंशिन करें आज की तरीक है 10 दिसंबर 2020 और आज का दिन है जुमेराद में भी फिलोगा आइन भी और रे अलिफ ते जुम अपना काम बिस्मिल्ला वाह्माल वाहिम से शुरू करें और अल्हम्दलिल्ला पर खत्म करें तहफी में अबारत आमना का घर जैसे पिछे आपने लिखा भी था और जाद भी किया था आमना का घर एक मजबून और आपने पिछले काम में आपने आमना का घर खाली जगा मे भी पूर किया था आज है अबारत आमना का घर के मताबिक मदर्जा जे सवालात के जवाबाद दे पहला सवाल है आमना के घर में कितने दर्वाजे हैं बता है स्टुडेंट्स आमना के घर में डैश दर्वाजे हैं वेरी गूर्ड आमना के घर में दो दर्वाजे हैं डाल वा वो फिलोगा दार्वा तो आमना के घर के दो दर्वाजे है सवाल नमबर दो पोदे और फूल कहां है? पोदे और फूल डैश में हैं कहां है स्टुडेंट्स? वैरिकोर्ट बाग में हैं कहां है? बाग में बेल्फबाग? गाईन बाग, पौदे और कुल बाग में है सवाल नमबर तीन कौन बाग में पौदे लगाता है ये सवाल तो सबको आता है डैश बाग में पौदे लगाता है कौन लगाता है वेरिकूर्ट, माली मीमलिफमा लामचुट, येली माली, बेलिफबा, बेलिफबा, माली, बाबा, बाग में पोदे लगाता है locate the pictures, जरा बताएं तो बाग में क्या-क्या देखने को मिलता है, रग भर कर बताएं स्टूडेंट्स यह देखें KITनी सारी pictures मनी है? पहली है तितली, फूल, गारी, कोट, गास, चाय यहां पे आपने बताना है कि बाग में क्या-क्या देखने को मिलता है सबसे पहले तितली तितली बाग में होती है तो उसमें रंग बढ़ना है दूसरा है फूल फूल भी बागों में होते है तो फूल में भी आपने रंग बढ़ना है गारी नहीं होती, कोट भी नहीं होता, घास होती है बागों में घास होती है तो घास पे आपने रंग बढ़ना है और चाए, चाए नहीं होती, ठीक है सबने अपना काम मुकमल करना है, प्यारी प्यारी राइटिंग में लिखना है कलर्स गंदे नहीं होने चाहिए ओके स्टुएर्स अलाफिस